नमस्कार दोस्तों दोस्तों beauty के लिए ना जाने हम कितने products पर पैसा बरबाद करते हैं बरबाद हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि market में मिलने वाले ज़्यादातर products इतने effective result नहीं देते उपर से उनमें मिलने वाले chemical से side effect होने का खत्रा हमेशा बना रहता है आज हम आपको बताएंगे कि आप fit kri जिसको English में alum कहा जाता है इसके इस्तिमाल से कैसे beauty से related कई परिशानियों को दूर कर सकते हैं अगर आपको अपने face पर एक चमक चाहिए और आप चाहते हैं कि आपके चेहरे पर जूरिया ना आए तो आपको एक fit kri का चोटा सा टुकडा लेकर उसको पानी में भीगाना है और फिर अपने चेहरे पर उससे मसाज करनी है ऐसा आपको लगबग 5 मिनिट तक करना है कुछी दिनों में आप पाएंगे कि आपका चेहरा glowing और shiny हो गया है टिप नमबर 2 अगर आप नहाने के पानी में एक टुकडा fit kri डाल कर कुछ देर के लिए छोड़ देंगे और फिर इससे नहाएंगे क्योंकि fit kri में anti-bacterial गुण पाए जाते हैं जो बद्बू पैदा करने वाले की टाणों को खत्म कर देते हैं टिप नमबर 3 एक चमच fit kri के powder में एक चमच olive oil मिला ले और इससे अपने चेहरे और गर्दन पर हलके हलके हातों से मसाज कीजिए ऐसा करने से आपके चेहरे से dead skin cells दूर हो जाएंगे और आपके black heads और white heads की समस्या भी दूर हो जाएगी टिप नमबर 4 फिटकरी का उपयोग ना सिर्फ चेहरे के लिए फाइदेमन है बलकि बालों के लिए भी बहुत effective है फटकरी को पेस कर powder बना लीजिए और फिर खटी धही में एक चुटकी फटकरी powder डालिए और एक चुटकी हल्दी डालिए दही की मातरा आपको अपने बालों के अनुसार लेनी है इस mixture को आप अपने बालों और जड़ों में लगा कर छोड़ दीजिए लगबक आदे गंटे के बाद अपने बालों को धो दीजिए ऐसा करने से आपके सर से डेंडरफ दूर हो जाएगा कोई infection हो तो वो भी खत्म हो जाएगा और आपके बाल चमकदार भी बनेंगे टिप नमबर 5 रोज गरम पानी में फिटकरी को घोल कर अगर आप कुल्ला करते हैं तो इससे आपके दातों में अगर कीड़ा लगा है तो वो दूर हो जाता है और मूँ से आने वली बद्बूख खत्म हो जाती है साथी दात चमकदार भी हो जाते है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको फिटकरी से सुन्दरता बढ़ाने के उपाए बताए है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों